Hello everyone, welcome back to our channel cooking hub. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बहुत ही स्पेशल, बहुत ही अमेजिंग महाप्रसादी में बनाए जाने वाला Suji ka halwa. Suji ka halwa तो आप लोगों ने बहुत खाया होगा नॉर्मली, पर ये गुजरात की एक अलग तरीके से बनाई जाने वाली फेमस डिश है और ये हम आपको प्रॉपर मेजरमेंट्स एंड ट्रिक्स के साथ बताएंगे। सो वीडियो के एंड तक बने रहिए and subscribe the channel if not done yet.
Suji ka halwa बनाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे एक कप सूजी। ध्यान रखना है आपको सूजी का यूज़ करना है, रवे का नहीं। हमने लिया है एक कप चीनी, एक कप घी, हमने ले लिया है जायफल जिसे हम बाद में थोड़ा ग्रेट कर लेंगे। काजू, किशमिश, बादाम ले लिया है जिसमें हमने काजू और बादाम को चॉप कर लिया है। और साथ ही हम तीन कप दूध का भी यूज़ करेंगे। तो चलिए अब हम सूजी का स्वादिष्ट हलवा बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने एक कढ़ाई ले ली है, उसके अंदर हम ऐड कर देंगे हमारा एक कप घी। हम यहाँ ट्रेडिशनल गुजराती डिश बना रहे हैं जिसमें हम घी जो है वो बराबर लेंगे हमारी सूजी और चीनी के। अगर आप लोग हेल्थ कॉन्शियस हैं तो आप अपने हिसाब से कम भी कर सकते हैं, और इन केस आप बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड हैं अपनी डाइट को लेकर तो आप चार से पाँच टेबलस्पून घी के अंदर सूजी को मिलाकर, जैसे हम उपमे में करते हैं, सेक कर उसके बाद दूध या पानी ऐड कर सकते हैं। अब हमारा घी मेल्ट हो चुका है, उसमें हम ऐड कर लेंगे हमारी एक कप जितनी सूजी और इन दोनों को हम मिला लेंगे। हमें अपनी फ्लेम को लो टू मीडियम में ही रखना है। हलवा बनाते वक्त हमें फ्लेम को हाई पे नहीं ले जाना है। जैसे दोस्तों अगर आपके पास घर में कप अवेलेबल ना हो तो आप कोई एक कटोरी ले लें या बाउल ले लें और उसी के माप से बाकी की चीज़ें भी लेते रहें। और अगर हाँ आप गुजरात स्पेशल ये ट्रेडिशनल डिश एकदम सेम टू सेम टेस्ट में बनाना चाहते हैं तो आप भी हमारे ही मेजरमेंट्स फॉलो करें और ये टेस्टी सा हलवा बनाएं। हम इसे कंटिन्यू मिलाते रहेंगे दोस्तों जब तक इसमें माइनर कलर चेंज नहीं आ जाता। हमें इसे रेड नहीं करना है, मतलब जो गोल्डन ब्राउन होती है उतनी नहीं करनी है, नहीं तो हमारा हलवा जो है वो वाइट नहीं रहेगा। इस बात का ख़ास ध्यान रखें आप। अगर आप घी जो है कट टू कट लेंगे सूजी के सामने तो आपको सेकने में कम टाइम लगेगा, पर अगर आप कम घी में इसे सेकेंगे तो आपको इसे ज़्यादा देर तक सेकना पड़ेगा। और हाँ दोस्तों ध्यान रहे, हमें इसमें सूजी यूज़ करनी है, रवा यूज़ नहीं करना है।
अब हम ऐड कर लेंगे इसमें हमारे ड्राई फ्रूट्स, हमारे चॉप्ड बादाम, काजू और किशमिश। आप ड्राई फ्रूट की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं थोड़ी। ये हलवा गुजरात में सत्यनारायण भगवान की कथा होती है उसमें और नवरात्रि में माता जी को Mahaprashad के तौर पर चढ़ाया जाता है, इसलिए इसमें घी दूध की बिल्कुल भी कंजूसाई नहीं की जाती है और ये खाने में एकदम लाजवाब लगता है। पानी डालकर आप बनाते होंगे अक्सर, पर दूध डालकर जब हम इसे बनाते हैं तो इसका एक अलग ही टेस्ट हो जाता है।
ड्राई फ्रूट्स आप चाहें तो सीधा ऊपर से भी डाल सकते हैं जब हमारा हलवा बनकर तैयार हो जाएगा बाद में, पर आप अगर अभी उन्हें डालते हैं तो वो घी में अच्छे से सिक जाते हैं और उनका एक क्रंची सा टेस्ट आता है। सो इसलिए हमने अभी ऐड किए हैं।
हमारे सूजी का कलर बदल चुका है दोस्तों। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे हमारा दूध। हम दूध को ग्रेजुअली ऐड करेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे प्रॉपरली ताकि कोई भी लंप ना रहे। दूध जो हमें लेना है वो गर्म करके लेना है, इस बात का आप ध्यान रखें। और इन केस आप इसे कम्प्लीटली दूध से ना बनाना चाहें तो आप वन एंड हाफ कप दूध और वन एंड हाफ कप पानी का भी यूज़ कर सकते हैं, पर आप पानी को भी गर्म करके लें। हमने दो कप दूध डाल लिया है और उसे प्रॉपरली मिक्स कर लिया है। अब हम तीसरा कप डालेंगे दूध का और उसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
इसे हमने प्रॉपरली मिक्स कर लिया है और हमें ये थोड़ा टाइट लग रहा है, सो अब हम इसमें थोड़ा दूध और ऐड कर देंगे क्योंकि हलवा एकदम सॉफ्ट रहना चाहिए और गीला गीला रहना चाहिए।
और चीनी ऐड करने से थोड़ा पानी भी छूटेगा, तो आप ध्यान रखें, आप पहले जब दूध डालें तो बहुत ज़्यादा गीला भी ना कर लें।
हमने यहाँ अपने सूजी, चीनी और घी का माप इक्वल रखा है। इन केस आप मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा डालिए और कम पसंद करते हैं तो थोड़ी कम डालिए।
आप देख सकते हैं हमारा दूध प्रॉपरली मिक्स हो चुका है और घी भी छूटने लगा है। तो अब हम इसमें चीनी ऐड कर लेंगे। चीनी हम दो इंस्टॉलमेंट्स में डालेंगे। पहले आप थोड़ी डालें, उसे प्रॉपरली मिक्स कर लें और फिर आप बाकी की डालें।
हमने अपनी बाकी की चीनी भी इसमें ऐड कर ली है और उसे प्रॉपरली मिक्स कर रहे हैं हम।
आप देख सकते हैं हमारा जो हलवा है वो पैन छोड़ने लगा है, किनारों पर घी आ चुका है। सो अब हमारा हलवा बनकर तैयार है दोस्तों।
अब हम इसमें थोड़ा जायफल जो है हमारा उसे ग्रेट कर लेंगे। आप ध्यान रखें इसे इतनी ही क्वांटिटी में डालें। अब हम डाल देंगे इसमें हमारा इलायची का पाउडर। सो, इसे हम प्रॉपरली मिक्स कर लेंगे और आप देख सकते हैं हमारा घी जो है वो छूटने लगा है, हमारा हलवा पैन छोड़ रहा है। सो, हमारा हलवा बनकर तैयार है दोस्तों एकदम। अब हम इसे सर्व कर लेंगे और अपनी गैस को बंद कर देंगे। सो, बनकर तैयार है हमारा स्पेशल महाप्रसादी वाला गुजरात का फेमस सूजी का स्वादिष्ट हलवा। आप देख सकते हैं हमारा घी जो है वो साइड पे तैर रहा है। यही इस हलवे की असली पहचान है दोस्तों। आप खाइए और हमें बताइए कि आपको कैसा लगा। हम आपको दिखाते हैं कि जब हमने इसे चम्मच पे लिया तो देखिए किस तरह से गिर रहा है। ये बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है, आपको भी इसे ऐसा ही बनाना है। सो, वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you for watching the video. Subscribe the channel if not done yet. Please guys, we need your support. Thank you.